इस क्वेश्चन में कह रहा है each side of a square flower bed is 2 metre 80 centimetre long. एक Square फ्लावर बेड है जिसकी हर एक साइड 2 मीटर 80 सेंटीमीटर की है। तो मान लीजिए ये हमारा फ्लावर बेड है जिसकी हर एक साइड 2 मीटर 80 सेंटीमीटर की है, राइट। ये सारी साइड्स इक्वल हैं। अब आगे क्या कह रहा है, क्योंकि Square है इसलिए सारी साइड्स इक्वल है। अब आगे क्या कह रहा है, it is extended by digging a strip 30 centimetre wide all around it. ये एक्सटेंड कर दी गई 30 सेंटीमीटर, तो ये एक्सटेंड कर दी गई, मान लीजिए ये 30 सेंटीमीटर एक्सटेंड कर दी गई चारों तरफ से। आगे क्या कह रहा है, find the area of the enlarged flower bed and also the increase in the area of the flower bed. हमें ये बताना है कि इस पूरे का Area कितना है और कितना इंक्रीज किया है, उतने पार्ट का Area क्या है। देखिए लिखा है area of the enlarge flower bed, जितना इंक्रीज किया है उस पूरे फ्लावर बेड का Area कितना है, and also the increase in the area of the flower bed, और कितना इंक्रीज हुआ है पुराने वाले फ्लावर बेड से उसका Area कितना है, ये दोनों निकालें। तो कैसे निकालेंगे, देखिए हमें पता है हमने जो एक्सटेंड किया है वो कितना किया है, 30 सेंटीमीटर वाइड किया है, राइट। अब हम सबसे पहले अंदर वाले का Area निकालेंगे। देखिए ये Area पूरा तो निकल सकता है, कैसे निकलेगा, इस पूरी साइड में अगर हम 30 सेंटीमीटर इधर और 30 सेंटीमीटर इधर का ऐड कर दें तो हमारी ये साइड निकल के आ जाएगी। वही करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, नेमिंग कर देते हैं, A B C D L M N O. अब देखिए, अब हम पहले अंदर वाले फ्लावर बेड का Area निकाल रहे हैं, राइट। तो हमें साइड दे रखी है, साइड ऑफ एल एम दे रखा है, राइट। ये एल एम की साइड दे रखी है, हमें दे रखी है 2 मीटर 80 सेंटीमीटर, राइट। तो क्योंकि ये, ये मीटर और सेंटीमीटर में दोनों है तो हम इसको मीटर में चेंज कर लेते हैं। तो ये कितना आ जाएगा, 2.8 मीटर कह सकते हैं इसको। कैसे, देखिए हमें पता है 1 centimetre equals to 1 upon hundred metre के इक्वल होता है, राइट। 80 सेंटीमीटर किसके इक्वल हो जाएगा, 80 अपॉन 100 के।
राइट। तो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल हो गई, तो इसको क्या लिख सकते हैं, पॉइंट एट मीटर। तो हमने टू मीटर में पॉइंट एट मीटर ऐड किया तो टू पॉइंट एट मीटर आ गया। तो Area कितना आ जाएगा, area of square L M N O. फिर से बता रही हूँ, ये साइड हमारी मीटर और सेंटीमीटर दोनों में दी हुई थी, तो हमने उसको मीटर में ही चेंज कर लिया है, राइट। अब हम इस Square का Area निकाल रहे हैं। जब एक साइड पता होती है Square की तो हम उसका Area निकाल सकते हैं। कैसे, हमें पता है वो होता है फॉर्मूला साइड इंटू साइड। तो 2.8 इंटू 2.8 कर लेंगे तो ये कितना आ जाएगा, 2.8 इंटू 2.8, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, एट टू ज़ा सिक्सटीन प्लस सिक्स इज ट्वेंटी टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन कैरी वन, टू टू ज़ा फोर एंड फाइव, तो आ गया फोर एट एंड सेवन। और क्योंकि यहाँ पे दो डिजिट पहले पॉइंट है तो ये आ गया seven point eight four, seven point eight four metre square क्या है हमारा, अंदर वाले फ्लावर बेड का Area है। अब इसी तरीके से हम बड़े वाले फ्लावर बेड का Area निकाल लेंगे। तो उसके लिए हम साइड निकाल लेते हैं, side of A B, A B की साइड कैसे आएगी, जो हमारी एल एम की साइड थी उसमें हम 30 सेंटीमीटर दोनों साइड की विड्थ ऐड कर देंगे ए बी की साइड निकालने के लिए। तो एल एम थी हमारी 2.8 सेंटीमीटर और 30 प्लस 30 60 सेंटीमीटर। अब 60 सेंटीमीटर को अगर हम मीटर में करेंगे तो कितना आ जाएगा, प्लस 60 अपॉन 100 मीटर आ जाएगा। तो दैट मीन्स 2.8 प्लस, अब ये एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल हो गई तो इसको हम 0.6 लिख सकते हैं, 0.6। तो ये आ गई हमारी 6 प्लस एट इज 14 कैरी 1, 3.4 मीटर की साइड आ गई, राइट। अब हम क्या निकाल लेंगे, Area निकाल लेंगे, area of A B C D. तो वो फॉर्मूला क्या होगा, क्योंकि ये Square बन गया है तो साइड इंटू साइड ही आएगा, तो 3.4 इंटू 3.4, तो ये कितना आ जाएगा, 3.4 इंटू 3.4, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड थर्टीन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड टेन। तो ये आ गया सिक्स फाइव वन वन, और क्योंकि दो डिजिट से पहले पॉइंट लगेगा तो पॉइंट लगा दिया, तो ये आ गया 11.56 मीटर Square. यहाँ पे एक डिजिट, यहाँ पे एक डिजिट, तो दो डिजिट पहले क्या लगा दिया है, पॉइंट लगा दिया है। तो इस बड़े वाले फ्लावर बेड का Area पता चल गया, एनलार्ज फ्लावर बेड का। अब दूसरा पार्ट क्या कह रहा है हमें, कितना इंक्रीज्ड Area है उसका, उस फ्लावर बेड का Area निकालना है। मतलब हमें कौन से पार्ट का Area निकालना है, इस पार्ट का Area निकालना है। अब सेकेंड पार्ट में तो कैसे निकालेंगे, देखिए हम क्या करेंगे, बड़े वाले Square में से छोटा वाला Square माइनस कर देंगे। तो Area of increased flower bed का Area कैसे निकालेंगे, देखिए Area of A B C D में से हम माइनस कर देंगे Area of L M N O. तो ए बी सी डी का Area था 11.56 मीटर Square और एल एम एन ओ का Area था 7.84 मीटर Square. तो ये कितना आ जाएगा, 6 में से 4 गए 2, 15 में से 8 गए 7, 10 में से 7 गए 3, 3.72 मीटर Square इंक्रीज्ड फ्लावर बेड का Area है answer. Let's do next question now.